हेलो दोस्तों, आज मैं बनाऊँगी कच्चे आलू का बहुत ही टेस्टी और क्रंची स्नैक्स, जो कि आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही क्रंची बनके तैयार हो जाता है और बहुत ही जल्द बनके तैयार हो जाता है। तो चलते हैं, इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैं पाँच कच्चा आलू ले ली हूँ। तो आलू को मैं अब छील लूँगी। आलू के छिलके हमें निकाल देने हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं आलू के छिलके निकाल दी हूँ। तो आलू को छील के हमें तुरंत इसको पानी में डालना है, नहीं तो ये आलू काले पड़ जाते हैं। तो यहाँ पर मैं सारे आलू को छील ली हूँ। तो हमें आलू के दोनों तरफ से कट कर देना है। तो इसको मैं पहले लंबे लंबे स्लाइस में कट करूँगी। तो यहाँ पर मैं इसको पहले तीन पीस में कट कर रही हूँ लंबे स्लाइस में। तो अब इसके मैं तीन पीस करूँगी और इसको भी मैं अब तीन पीस में कट कर लूँगी। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा है हमारा। यहाँ पर मैं आलू को क्यूब के शेप में कट करके तैयार कर ली हूँ। तो इसी तरह से हमें सारे आलू को कट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं सारे आलू को अच्छे से कट कर ली हूँ। आपको इस तरह से आलू को कट कर लेना है। तो यहाँ पर मैं कढ़ाई में पानी को गर्म कर ली हूँ। अब इसमें मैं स्वाद के अनुसार नमक डाल दूँगी एक चौथाई चम्मच। तो ये पानी उबल रहा है, आप देख सकते हैं। तो अब इसमें मैं ये कटा हुआ आलू को डाल दूँगी। तो हमें इसको 50 से 60 परसेंट पका लेना है इस पानी में। तो आप देख सकते हैं ये 50 से 60 परसेंट पक गया है। तो अब मैं गैस को ऑफ कर दूँगी। इसको अब मैं एक कटोरे में निकाल लूँगी। तो हमें इसमें का सारा पानी छान लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं सारे आलू को इस कटोरे में निकाल ली हूँ और इस आलू को हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो आलू ठंडा भी हो गया है। तो अब इसमें मैं एक चम्मच चिल्ली फ्लेक्स डाल रही हूँ और उसके बाद हमें इसमें एक चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देना है।
और यहाँ पर मैं स्वाद के अनुसार इसमें मैं नमक डाल दे रही हूँ। तो आप नमक अपने अकॉर्डिंग डालें, क्योंकि इसमें मैं नमक पहले ही डाली थी उबालते वक्त और इसमें मैं बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल दी हूँ। तो इसमें मैं आधी कटोरी कॉर्नफ्लावर डाल दे रही हूँ। आप चाहे तो कॉर्नफ्लावर की जगह अरारोट भी ले सकते हैं। तो हमें इन सभी चीज़ों को आलू में अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है और ये कॉर्नफ्लावर आलू में कोटिंग हो गई है। तो यहाँ पर मैं तेल को गरम कर ली हूँ। तो अब इसमें मैं आलू को डाल दूँगी फ्राई होने के लिए। तो आलू को हमें ज़्यादा नहीं फ्राई करना है, बस थोड़ा ही फ्राई करना है। हमें इसको गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। हमें दो से तीन मिनट तक इसको फ्राई करना है। तो दो से तीन मिनट हो गया है। अब इस आलू को मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी। तो यहाँ पर मैं सारे आलू को एक बार फ्राई कर ली हूँ। तो अब मैं दोबारा से इस आलू को इस तेल में डालूँगी, गरम तेल में, और दोबारा से इसको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो हमें इसको तब तक फ्राई करते रहना है जब तक ये क्रंची ना हो जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए, तब तक हमें इसको फ्राई करते रहना है मीडियम फ्लेम पे। तो आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो रहा है। तो हमें इसको गोल्डन ब्राउन करना है फ्राई करके। तो ये गोल्डन ब्राउन हो गए हैं और ये फ्राई भी हो गए हैं। तो अब इस नाश्ते को मैं एक प्लेट में निकालूँगी। तो आप देख सकते हैं ये हमारा आलू का क्रंची और टेस्टी नाश्ता बनके तैयार है। और आप भी इस तरह से आलू का नाश्ता बना सकते हैं। और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। और हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।